Hi all, welcome to AMJ4YOU. आज की वीडियो pmsharyana पे मैंने Property ID पे बनाई है। तो मैंने एक पहले वीडियो अपडेट की थी कि आप कैसे Property ID में अपडेट कोई भी अपडेट कर सकते हो। तो उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेरीज आई थी कि कैसे पता लगेगा कि अपडेट हुआ है या नहीं हुआ, या कुछ एरर आ रहा है, या क्या नोटिफिकेशन आएगा, कि हम कहाँ से पता कर सकते हैं कि हमारी Property ID जो अपडेट की थी वो हुई या नहीं। तो उसी के रिलेटेड मैंने ये आज का वीडियो बनाया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ऐसा कोई गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है। आपको चेक करना है तो आप चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने अपनी आईडी का आप, आप दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको pmsharyana पोर्टल ओपन करना है। लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो आपने नंबर रजिस्टर किया था उस टाइम पे, तो लॉगिन पे करके सेम नंबर से आपको लॉगिन करना है। इसके लिए आपको सिंपल आपका नंबर डालना है, उसके बाद उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको एंटर करना पड़ेगा। और मैंने ये कर रखा है तो मैं आपको एक बार वो पोर्टल ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये वो पोर्टल है जिसमें मेरी Property ID आप लोगों को दिख रही होगी। यहाँ से मैं एक बार फिर भी आपको प्रोसेस दिखा देता हूँ कि आपको सबसे पहले आपका स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी, फिर आपके नाम, मोबाइल नंबर या Property ID है तो डाल के व्यू लिस्टिंग पे क्लिक करो। उसके बाद जब आप उसको ओपन करोगे तो आपको आपकी जो प्रॉपर्टी है वो उसका मैप व्यू नज़र आएगा और उसके नीचे उसकी डिटेल्स रहेंगी। तो यहाँ से आप लोग चेक करोगे कि ये मेरी नई जो Property ID क्रिएट हुई है वो है। उसके नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ से आपको मेरी Property ID उसका साइज़ दिखेगा और उसकी लेंथ एंड ब्रेड्थ आपको नज़र आएगी। ये अपडेटेड है, प्लस जो टोटल एरिया है नीचे वो आपको नज़र आ रहा होगा। ये मेरा अभी जो मैं चेक कर रहा हूँ वो है। तो मैं एक बार दिखा देता हूँ, जब ये मेरी Property ID आई थी उसमें आपको मेरी Property ID में मेरा ओल्ड Property ID अलग थी, तो मैंने वो अपडेट की थी। एक तो जो ओल्ड Property ID आपको दिख रहा होगा एल टू फोर्टी नाइन है, तो मैंने ये अपडेट करवाया था। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे टोटल एरिया नज़र आ रहा होगा जो मेरा 190 के अराउंड था। That means length and breadth अलग अलग थी। उसके बाद जब मैंने अप्लाई किया था तो ये अभी अपडेट जब मैं ओपन करके देख रहा हूँ तो ये है, यहाँ पे मेरा L two forty seven old property ID हो चुकी है और लेंथ एंड ब्रेड्थ भी चेंज हो चुका है। तो ऐसे आप लोग चेक कर सकते हो। अगर आप सोचोगे कि ऑफिशियली कुछ आएगा नोटिफिकेशन तो वो नहीं आएगा। अगर फिर भी कुछ क्वेरी है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको सोल्यूशन मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। Thank you.